नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Perfection IAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Arvind Pandey और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार की अर्थव्यवस्था, यानी कि बिहार की अर्थव्यवस्था में आज हम लोग एग्रीकल्चर टॉपिक कवर करने वाले हैं, जो आपका बीपीएससी मुख्य परीक्षा के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर का सेक्शन एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है और यहाँ से मुख्य परीक्षा में भी और कई बार फैक्ट बेस्ड भी क्वेश्चन एग्जाम में, पीटी में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो, बिना देर किए शुरू करेंगे आज का अपना सेशन और इस सेशन में हम लोग कवर करने वाले हैं बिहार इकॉनमी, बिहार की अर्थव्यवस्था। और ये केवल हम बिहार की अर्थव्यवस्था में एक टॉपिक नहीं, ये पूरा सीरीज हम लोग लेकर चलेंगे। और इसमें सबसे पहले हम लोग आज का जो आपका टॉपिक है वो एग्रीकल्चर इन बिहार, बिहार में कृषि। इसके बाद हम लोग का दूसरा जो टॉपिक होगा, बैक टू बैक ये टॉपिक्स आपको मिल, देखने को मिलेंगे, और वो होगा कि कृषिगत चुनौतियां एवं उनका समाधान बिहार में भी और भारत में भी हम लोग बात करेंगे। इसके अलावा बात करें दूसरी क्रांति के रूप में बिहार को कैसे देखा जा रहा है, क्या अपॉर्चुनिटीज है, बिहार के पास क्या स्ट्रेंथ है, इसके बारे में हम लोग कंप्लीट चर्चा करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे बिहार में गन्ना उद्योग, चुनौतियां एवं संभावनाएं क्या-क्या हैं, इसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन हम लोग का वीडियो में होता रहेगा। तो ये आज का जो टॉपिक है, जो आज फर्स्ट वीडियो हम लोग जिस टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं वो है आपका बिहार में कृषि यानी एग्रीकल्चर इन बिहार। बाकी के जो टॉपिक्स होंगे हम लोग नेक्स्ट अगली क्लास में आपको बैक टू बैक ही आपको टॉपिक मिलता रहेगा। तो सबसे पहला टॉपिक हम लोग जो है जो सेलेक्ट कर रहे हैं इसमें से वो है बिहार में कृषि। बात करें अगर बिहार में कृषि के बारे में तो ये मुख्य परीक्षा के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पिछले कई सालों में देखा गया है कि क्वेश्चंस पूछे गए हैं यहाँ से, या तो सीधे ही इस टॉपिक से या तो किसी खंड में बिहार को जोड़ा गया है। जैसे अगर पूछा गया है तो ऐसे क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत में गरीबी 1991 के बाद से आ, कम हुई है, या क्वेश्चन ऐसे भी बना है कि 1991 के बाद से भारत में कृषि क्षेत्र में क्या बदलाव आए हैं, उन बदलाव में बिहार का क्या योगदान रहा है। तो प्रश्न में दो खंड हैं, एक खंड में भारत का पूछा है और दूसरे खंड में बिहार की अर्थव्यवस्था को जोड़ करके प्रश्न पूछ लिए गए हैं। तो एक क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, समझाइए। आपको यहाँ पर थोड़ा सा बिहार के, के फैक्ट के साथ और कुछ कॉन्सेप्ट्स के साथ, बिहार के कुछ स्ट्रेंथ के साथ क्यों कृषि प्रधान देश है, आपको एक पैसेज लिखना होगा। और इसके अलावा बिहार अपने कृषिगत विकास के लिए किस प्रकार की प्रमुख चुनौतियों का सामन, सामना कर रहा है, ये तो मैं आज के सेशन में पूरे हेडलाइंस के साथ इस पूरे टॉपिक को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा प्रश्न हमने जो रखा है वो है बिहार में कृषि की वर्तमान स्थिति का वर्णन करें, यानी एट प्रेजेंट में क्या सिचुएशन है बिहार में, ये एज अ टॉपिक के रूप में हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। बिहार में कृषि विकास के लिए सरकार द्वारा अभी तक क्या ठोस कदम उठाए गए हैं, इसकी समीक्षा करना है, यानी सरकार द्वारा अगर कुछ योजनाएं चलाई जा रही होंगी।
तो आपको ये बताना है कि उन योजनाओं से बिहार राज्य में कृषि क्षेत्र से जो जुड़े हुए लोग हैं वो किस प्रकार से लाभान्वित हो रहे हैं और जो एग्री जो एग्रीगेट जो प्रोडक्शन है बिहार राज्य के कुल उत्पादन में जो एग्रीकल्चर का योगदान है वो किस तरह से प्रभावी हो रहा है। तो ये आपका जो है दो प्रश्न है। आगे आने वाले समय में कुछ कंटेंट हम लोग पहले डिस्कस कर लें और इसके बाद हम लोग जो है इन प्रश्नों को भी कैसे हल करना है इसकी पूरी बातचीत हम लोग अपने इस टॉपिक में, अपने इस लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो शुरू करते हैं सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन से बिहार के बारे में, एक परिचय से, एक संदर्भ से, जिसको आप कॉमनली अपने जो है दोनों ही क्वेश्चन के संदर्भ के रूप में आप लिख सकते हैं। अगर हम बात करें तो बिहार जो है एक कृषि प्रधान राज्य है। बिहार के सर्वांगीण विकास के लिए कृषि एक महत्वपूर्ण क्षेत्र था, है और बना हुआ है। तो बिहार एक अगर बात करें कृषि प्रधान राज्य है तो कृषि प्रधान राज्य हम यूं ही नहीं बोल रहे हैं या यूं ही नहीं कहा जाता है। इसका अगला डेटा, अगला फैक्ट आपके सामने देखने को मिलेगा कि 88.7% जो है ग्रामीण क्षेत्र में यहाँ की कुल जनसंख्या का हिस्सा निवास करता है। यानी राज्य की जो कुल जनसंख्या है उसमें से 88.7% ग्रामीण जो जनसंख्या है वो ग्रामीण अंचल में यानी ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। अब आप सोचिए कि ये इसी बात का प्रमाण है कि किसी देश में, किसी राज्य में वहां की कुल जनसंख्या का 88.7% जनसंख्या अगर वहां के ग्रामीण क्षेत्र में रहती है तो सोचिए वह राज्य या वह देश ही हो तो वह कृषि क्षेत्र के लिए कितना अनुकूल होगा कि वहां पर मैक्सिमम जनसंख्या, अधिकतम जनसंख्या ग्रामीण अंचल यानी ग्रामीण क्षेत्रों में रह रही है। आप देखेंगे 77% से अधिक जो है जो जनसंख्या है वो अपनी आजीविका के लिए पूरी तरीके से कृषि पर निर्भर है। तो सोचिए कृषि का, कृषि पर निर्भर होने से कृषि में जो उत्पादन होगा वो कितना बेहतर होगा अगर यह देश, राज्य की 77% से अधिक की जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय बना हुआ है। बिहार में अगर हम बात करें तो अनाजी फसलों के रूप में जो मुख्य फसलें हैं, चावल है, गेहूं है, मक्का, गन्ना एवं जूट है। इसके अलावा बात करें अगर तो कुछ यहाँ पर नकदी फसलों का भी जो है चलन है, नकदी फसलों का भी उत्पादन किया जाता है। तिलहन है, दाल है, चना है, इस प्रकार की आ, <clears throat> इसके अलावा कुछ सब्जियां भी हैं और सब्जियों के अलावा कुछ फलों का भी उत्पादन जो है वह बिहार राज्यों के द्वारा किया जाता है और कुछ फलों और कुछ सब्जियों का उत्पादन तो प्रमुख रूप से बिहार राज्य जो है वह कर रहा है। बात करें अगर हम लोग जो है, ये इंट्रोडक्शन हुआ इन शॉर्ट में। अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार में कृषि का स्वॉट विश्लेषण, एस डब्ल्यू ओ टी, यानी कि अभी हम लोग बिहार के एग्रीकल्चर का हम लोग स्वॉट विश्लेषण करने वाले हैं। स्वॉट का मतलब होगा S stand for stand for strength. हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि बिहार का स्ट्रेंथ क्या है, बिहार की शक्ति क्या है, बिहार की पावर क्या है एग्रीकल्चर सेक्टर में, क्यों या एग्रीकल्चर या पूरी तरीके से एग्रेरियन स्टेट जो है की श्रेणी में यह गिना जा रहा है या बोला जाता है। तो हम लोग बिहार का स्ट्रेंथ पढ़ने वाले हैं, लेकिन स्ट्रेंथ हमें तब मजा आएगा जब हमें स्ट्रेंथ के साथ अपनी वीकनेस भी पता हो। तो हम जो है बिहार के कुछ वीकनेस के बारे में भी समझेंगे कि क्या कमजोरियां रही हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में। इसके अलावा हम बात करेंगे अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में, बिहार क्या क्या आ, क्या अपॉर्चुनिटीज़ रखता है, यानी कि बिहार राज्य में आंतरिक और बाह्य रूप से क्या जो है आ, संभावनाएं हैं बिहार में एग्रीकल्चर सेक्टर की। और इसके अलावा बात करेंगे हम लोग थ्रेट्स, थ्रेट्स का मतलब क्या चुनौतियों का सामना कर रहा है बिहार एग्रीकल्चर सेक्टर में कुछ दशकों से। तो ये पूरा कंप्लीट विश्लेषण हम लोग का होगा, लेकिन सबसे पहले हम लोग जो विश्लेषण शुरू करेंगे वो है बिहार में कृषि की विशेष परिस्थिति, यानी हम लोग बात करने वाले हैं strength of Bihar in agriculture, यानी कृषि क्षेत्र में बिहार का जो स्ट्रेंथ है वो क्या है जिसकी वजह से यह राज्य एग्रीकल्चर सेक्टर में अपने आप को एक मजबूती से या एक उत्पादन क्षेत्र में एक बेहतर उत्पादन के लिए जाना जा रहा है। सबसे पहले बात करें तो यहां पर आप सबसे पहला पॉइंट आप देख सकते हैं कि बिहार राज्य में कुल जनसंख्या का सॉरी कुल क्षेत्रफल का 95% जो है जो क्षेत्र है वो पूरी तरीके से मैदानी क्षेत्र है। अब आप सोच लीजिए कि अगर 95% मैदानी क्षेत्र है तो वह कृषि के लिए कितना ज़्यादा अनुकूल होगा, कृषि क्षेत्र के लिए कितना ज़्यादा अनुकूल होगा। और अगर बात करें कि इस 95% में 90% से अधिक का जो क्षेत्र है उन क्षेत्रों की जो मिट्टी है वो मिट्टी पूरी तरीके से जलोढ़ है, जलोढ़ मिट्टी है, दोमट मिट्टी है और कार्बनिक पदार्थों से पूरी तरीके से परिपूर्ण मिट्टी है, जो बिहार में एग्रीकल्चर यानी कृषि क्षेत्र के उत्पादन को बहुत ज़्यादा अनुकूल बनाता है। और आपको पता होगा ये मिट्टी और आ, मैदानी क्षेत्र होने के नाते ये अनुकूलता जो है बिहार में बढ़ जाती है। बात करें अगर राज्य में सिंचाई क्षमता के बारे में तो पहले तो बात हो गई कि मिट्टी अनुकूल है उत्पादन के क्षेत्र से। दूसरी बात करें अगर सिंचाई क्षम सिंचाई क्षमता के बारे में तो बिहार का जो वाटर लेवल है वो काफ़ी ऊंचा है। हालांकि यहाँ पर नदियों की भी संख्या, नदियां भी परिपूर्ण तरीके से पाई जाती हैं, मानसून भी सही समय पर आ, आता है, तो सिंचाई की व्यवस्था में कुछ कुछ ज़्यादा कठिनाइयां नहीं हैं। लेकिन एक थोड़ी सी समस्या इसमें आती है कि राज्य का कुछ क्षेत्र ऐसा है जो असिंचित है, जहां पर सिंचाई की सुविधा की थोड़ी कमी है, जिसकी वजह से वहां पर हम जो है अधिक फसलों का जो है रोटेशन नहीं कर पाते हैं या अधिक फसलों का उत्पादन नहीं कर पाते हैं। तो बिहार के स्ट्रेंथ में सबसे पहले हम लोगों ने पार्ट किया मैदानी क्षेत्र का, यानी कि मिट्टियों के बारे में। दूसरा जो प्रमुख चीज होता है उत्पादन के क्षेत्र के लिए सिंचाई सुविधा। सिंचाई सिंचाई सुविधा की बात करें तो यहां पर हम लोगों ने देखा कि परिपूर्ण राज्य है। इसके अलावा कृषि विविधता की उपस्थिति बिहार के एग्रीकल्चर में देखी जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ की जलवायु अच्छी जलवायु है।
और जलवायु अच्छी होने के नाते यहाँ पर तीनों ही मौसम पाए जाते हैं। वर्षा ऋतु हो गया, या ग्रीष्म ऋतु हो गया, या शरद ऋतु हो गई, शीत ऋतु, ये तीनों ही ऋतुएं पाई जाती हैं। और इन ऋतुओं के अनुसार जो क्रॉप जो है, जो रोटेशन है, यानी कि जो फसल चक्र है, वह फसल चक्र फसल चक्र भारत में तो तीन प्रकार से मुख्य रूप से पूरे भारत में देखा जाता है, लेकिन इन आ, मौसम के अनुसार मुख्य रूप से दो फसलें तो बहुत सामान्य तरीके से बिहार में उगाई जाती हैं, लेकिन जो है तीसरी फसल जायद की फसल को भी हम लोग जो है आ, लगाने के बाद, यानी जायद की फसलों का भी उत्पादन हम लोग लगभग कर लेते हैं। आ, पूरे राज्य में तो ये नहीं हो पाता है, लेकिन राज्य के कुछ हिस्सों में तीनों ही प्रकार का रोटेशन यानी तीनों ही फसल चक्र के आधार पर हम उत्पादन का कार्य करते रहते हैं। राज्य की जो कुल जनसंख्या है 80% से अधिक जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया। यह जनसंख्या बिहार में कृषि को और अधिक अनुकूल बना देता है, है ना। 88 पॉइंट्स का हम लोगों ने डेटा लिखा था पिछले इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग, और इसके अकॉर्डिंग जो है यह जनसंख्या जो ग्रामीण क्षेत्र अंचल में निवास करती है यह बिहार को अनुकूल बनाती है कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन के लिए। एक अगला फैक्टर है जो बिहार का स्ट्रेंथ भी है, हालांकि ये वीकनेस भी है, और वो ये है कि सस्ते श्रमिकों से पूर्ण है। सस्ते श्रमिकों से पूर्ण होने का मतलब ये होगा कि अगर किसी राज्य में या किसी भी देश में, अगर किसी देश में जनसंख्या अधिक होगी, यानी कि जनसंख्या अधिक होगी, तो वह राज्य, वह देश श्रम प्रधान माना जाएगा। और जहां पर श्रम प्रधान राज्य होगा, जो श्रम प्रधान देश होगा, वहां पर श्रमिक सस्ते होते हैं। उन स्थानों की यानी उन देशों और राज्यों की सबसे खास बात यह होती है कि ऐसे देश में, ऐसे राज्यों में जो पूंजी होती है वो प्रायः महंगी होती है। और चूंकि जनसंख्या अधिक है, गरीबी रेखा के नीचे लोगों का जीवन यापन ज़्यादा हो रहा है, तो जो श्रमिक हैं यानी कि जो श्रम है वह सस्ता होता है। तो दरअसल बिहार उन्हीं राज्यों की श्रेणी में है जिन राज्यों में श्रम ज़्यादा है, यानी कि श्रमिक ज़्यादा है, जनसंख्या ज़्यादा है, गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोगों का आ, लोगों का प्रतिशत ज़्यादा है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो श्रमिक हैं वह सस्ते हैं और भरपूर मात्रा में जो है उपलब्ध हैं। तो ये जो है कुछ बिहार का स्ट्रेंथ है जो बिहार को कृषि क्षेत्र के लिए काफ़ी अनुकूल बना देता है। बात करें हम लोग अब दूसरे टॉपिक के बारे में, बिहार में कृषि की वर्तमान स्थिति क्या है। I think so इसके पहले वाले टॉपिक में कोई डाउट नहीं रहा होगा। अगर कोई डाउट होता है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है एक, जहां पर आप अपनी समस्याओं को या अपने किसी क्वेरी को पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जब नेक्स्ट सीरीज में हम आएंगे तो इस टॉपिक यानी जो आपकी प्रॉब्लम्स होगी उन प्रॉब्लम पर हम लोग सोल्यूशन के बाद या सोल्यूशन के साथ हम लोग जो है अपने अगले वीडियो लेक्चर में बातचीत करेंगे।
बात करें अगर बिहार में कृषि की वर्तमान स्थिति के बारे में, तो बिहार में कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों में जो एसजीडीपी है, स्टेट जीडीपी की हिस्सेदारी है, वह 21.2% है, यानी 21.2% जो है कुल उत्पादन में केवल कृषि क्षेत्र का उत्पादन है बिहार राज्य में। और अगर पिछले इकोनॉमिक सर्वे की बात करें हम लोग तो यह 10.98% का वार्षिक ग्रोथ रेट दर्ज किया है एग्री एग्री सेक्टर में जो उत्पादन है, यानी कृषि क्षेत्र में जो उत्पादन है उसमें जो ग्रोथ रेट है वो 10.9%, 98% का जो है समृद्धि दर हासिल किया गया है। अगर हम बात करें दूसरे पॉइंट के बारे में तो मक्का, इसका जो उत्पादन है 1.5 मिलियन मीट्रिक टन है और ये देश के कुल उत्पादन का 10% हिस्सेदारी केवल बिहार में ही उत्पादन होता है। मक्का के लिए बात करें तो जो जिला मक्का के उत्पादन में सर्वोच्च है वह जिला है कटिहार, यानी कि वह जिला जिस जिले में सबसे उपयुक्त या सबसे अधिक मात्रा में मक्के का उत्पादन होता है वह कटिहार जिला है। मक्के के बारे में बात करें तो दुनिया के अंदर सबसे बेहतर नस्ल की जो मक्के हैं, जिसको संकर नस्ल का मक्का कहते हैं, इसकी पैदावार बिहार में ही होता है। और ये जो संकर नस्ल का जो मक्का है ये भारत में नहीं, बिहार में नहीं, पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है और जिसके कारण बिहार में इस संकर प्रजाति के मक्के की जो डिमांड है वो बढ़ी है। और अगर अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर इस मक्के की डिमांड यानी संकर प्रजाति के जो मक्के हैं, मक्का है, अगर इसकी डिमांड बढ़ेगी तो मुझे उम्मीद है कि इस क्षेत्र में जो किसान कार्यरत हैं या जो इसके उत्पादन क्षेत्र में लगे हैं उनकी आय भी इन फ्यूचर बढ़ेगी और यह जो है राज्य के कृषि क्षेत्र के कुल उत्पादन में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाएगा और राज्य के एक स्ट्रेंथ के रूप में काम आएगा। हालांकि आपको बता दें मक्का एक जो है हैवी ग्रेन की श्रेणी में आता है, मोटे अनाज की श्रेणी में आता है और भारत सरकार ने मक्के के 1.5 मिलियन मीट्रिक टन उत्पादन के आधार पर बिहार राज्य कृषि कर्म पुरस्कार का लगातार विजेता रहा है और उम्मीद है कि यह उत्पादन यूं ही जारी रहेगा और बिहार को एक अलग पुरस्कार, एक ये पुरस्कार फिर से जो है वह प्राप्त होगा। बात करें अगर हम लोग हम लोग मखाने के बारे में, तो मखाने की बात अगर करें तो मखाने की जो पौष्टिकता है, मखाने का जो उपयोग है, मखाने के उपयोग से जो इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने का जो तरीका है, ये शायद कोविड के बाद लोगों को ज़्यादा ख्याल आया और देखा गया कि कोविड के ड्यूरेशन में मखाने का डिमांड इतना ज़्यादा बढ़ गया जो बिहार के किसानों की आय को लगभग दोगुनी करने पर तुल गया। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए तो मखाने की जो है डिमांड कम होने के नाते बिहार में जो मखाने से उत्पा मखाने के उत्पादन से जो जुड़े लोग हैं वे थोड़े से संघर्ष करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
बात करें अगर मखाने के उत्पादन के लिए, उत्पादन के बारे में, तो आप यूं देख सकते हैं कि राष्ट्रीय उत्पादन में जो बिहार की हिस्सेदारी है वो 85% कह सकते हैं आप। और यूं कह सकते हैं कि आप मोनोपोली ही मान लीजिए कि पूरे राष्ट्र में सबसे अधिक मक्के का उत्पादन जिस राज्य के द्वारा हो रहा है वो बिहार के द्वारा हो रहा है। वहीं पर लीची के कुल उत्पादन क्षेत्र में पूरे भारत में 71% जो उत्पादन है वह बिहार राज्य के द्वारा किया जा रहा है। मखाने के बारे में बात करें अगर तो आ, मखाने के बारे में जो मधुबनी, दरभंगा, सुपौल, सीतामढ़ी वाला जो बेल्ट है, यानी जो मिथिलांचल वाला बेल्ट है, वह बेल्ट मखाना के उत्पादन के लिए सर्वोच्च है, यानी वो क्षेत्र थोड़ा सा जल जमाव वाली स्थिति में बनता है, बना हुआ है या बना रहता है। और आपको पता होगा मखाने का जो उत्पादन है उसके लिए जल जमाव यानी जल की स्थिति का होना बहुत ही अनिवार्य एक शर्त होती है। बात करें अगर मखाने के क्षेत्र के बारे में तो मिथिलांचल, जैसा कि हमने कहा कि मिथिलांचल का जो पूरा एरिया है वो मखाने के उत्पादन के लिए सर्वोच्च, मतलब उसकी सर्वोच्चता के लिए जाना, मखाने के उत्पादन के लिए वो बेहतर तरीके से जाना जाता है। इसलिए अभी हाल ही में जो है मिथिला मखाना को जीआई टैग भी दिया गया है। हाल ही में मिथिला मखाना को जीआई टैग दिया गया है, यानी कि भौगोलिक संकेतक भी मिल गया है। और अगर भौगोलिक संकेतक मिथिला मखाना को मिल रहा है तो उम्मीद है कि मखाना के उत्पादन में जो किसान संघर्ष कर रहे हैं आने वाले समय में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वह एक अच्छे डिमांड को पूरा करेंगे और एक अच्छी कीमत को कमाकर अपनी इनकम को जो है बढ़ाने का प्रयास करेंगे। बात करें अगर शहद उत्पादन की बात करें तो वर्तमान में बिहार का उत्पादन पूरे भारत में उत्पादन का 14% हिस्सा है, यानी कि 14% हिस्सा जो है वह बिहार में वह शहद के उत्पादन का हिस्सा है, जो पूरे भारत में कुल परसेंटेज में 14% हिस्सेदारी रखता है। बिहार में इसे मीठी क्रांति के नाम से भी जानते हैं और इस मीठी क्रांति के अंतर्गत सरकार जो है national bee keeping national bee keeping honey mission चला रही है, जिसके अंतर्गत बिहार सरकार ने कुल 17 जिलों को चुना है और इन 17 जिलों में सरकार 75% से लेकर के 90% तक मौद्रिक सहायता देगी, यानी कि सब्सिडी के रूप में किसानों की सहायता करेगी। वह किसान जो मधुमक्खी पालन या शहद उत्पादन के क्षेत्र से प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं। तो आप सरकार के प्रयास को देखकर बता सकते हैं कि बिहार जो है मध, मधुमक्खी उत्पादन, मधुमक्खी पालन और शहद के उत्पादन में किस तरह से अपने आप को देख रहा है और किस तरह से उत्पादन के क्षेत्र में दिन दुनी रात चौगुनी जो है तरक्की कर रहा है। बात करें अगर हम लोग जो है आ, कुछ वर्तमान स्थिति की बात करें तो जो है थोड़ी सी कुछ समस्याएं भी आपको देखने को मिल सकती हैं, और वो समस्याएं ये हैं कि बिहार में जो खेत हैं यानी कि जो ज़मीन है उनका जो जोत है वो लगभग थोड़े से छोटे हैं और आ, किसी एक किसान के पास जो ज़मीन का टुकड़ा है वो किसी एक जगह पर ना होकर के बिखरा हुआ है। और आप सोचिए कि अगर बिखरे हुए हमारे छोटे-छोटे लैंड के टुकड़े हैं तो हम कितना ज़्यादा तकनीकी का प्रयोग करके हम अधिक उत्पादन कैसे कर पाएंगे। तो ये एक समस्या है। फार्म होल्डिंग की संख्या लगभग one point seven one, one point six one crore लोगों के पास फार्म होल्डिंग है, यानी कि ये लोग धारक हैं उस लैंड के। और इसमें से जो है बात करें तो 91% जो किसान हैं वो सीमांत किसान हैं। सीमांत किसान का मतलब ये होगा कि वह किसान सीमांत किसान कहे जाते हैं जिनके पास कौन सी जोत है, सीमांत जोत जो रखते हैं। और सीमांत जोत का जो है जो फार्मूला होता है वह होता है 1 हेक्टेयर से कम, यानी कि अगर किसी किसान के पास 1 हेक्टेयर से भी कम जो है लैंड है या खेत है या जोत है तो इस जोत को सीमांत जोत कहते हैं और सीमांत जोत को होल्ड करने वाले किसान को सीमांत किसान कहते हैं। वहीं पर अगर बात करें तो लघु जोत की परिभाषा 1 हेक्टेयर से 2 हेक्टेयर के बीच में अगर किसी के पास जमीन है तो वह लघु जोत की श्रेणी में आता है। और ये जो लघु जोत है, लघु जोत को होल्ड करने वाले जो किसान हैं उनको लघु किसान कहते हैं। और ये भी लगभग five, five point eight four percent के आसपास लघु जोत है बिहार में और लघु किसान पाए जाते हैं। यानी कि अगर 91% और नाइन्टी, फाइव पॉइंट समथिंग अगर मिला दिया जाए तो कुल 96 टू 97% जो किसान हैं बिहार में वह 2 हेक्टेयर से कम की ज़मीन जो है अपने पास होल्ड करते हैं या रखते हैं। तो ये थोड़ी सी एक जो है वर्तमान स्थिति में एक थोड़ा सा जो है समस्या वाला विषय है। बिहार का जो जलीय क्षेत्र है वो बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 3.9% है, हालांकि ये फेवरेबल भी है कुछ उत्पादन में। बिहार का जो भौगोलिक क्षेत्र है उसका 60% हिस्सा निवल उत्पादन क्षेत्र है, यानी कि जो कुल क्षेत्रफल है उसमें 60% हिस्से में खेती का कार्य किया जा सकता है। लेकिन अगर हम ये तुलना इंडिया के डेटा से करें तो देखेंगे कि बयालीस परसेंट, फोर्टी टू परसेंट जो है इंडिया का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र है भारत में केवल 42% ही खेती किया जा सकता है, लेकिन ये बिहार में 60% है। तो आप ये सोच सकते हैं कि बिहार कृषि के लिए कितना अनुकूल जो है उत्पादन के लिए योग्य है। इसके अलावा बात करें तो राज्य में जो सकल फसल क्षेत्र है वो 72.97 लाख हेक्टेयर है। अगर बात करें बिहार के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो 94 लाख हेक्टेयर है, लगभग लगभग चौरानवे लाख हेक्टेयर कुल क्षेत्रफल है। उसमें से 72.97 लाख हेक्टेयर जो है जो क्षेत्र है वो पूरी तरीके से सकल सफल फसल क्षेत्र है जहां पर फसल लगाया जा सकता है। उसमें जो शुद्ध बुआई का क्षेत्र है वो 50.7 लाख हेक्टेयर है और जो फसल सघनता है वह 144% है, 144% है।
और अगर बात करें फसल सघनता की बात करें तो सर्वाधिक जो फसल सघनता है वह बिहार के शिवहर जिले में, और अगर सबसे कम सघनता की बात करें तो वह है गया जिले में उपस्थित, गया जिले में, गया जिले में है। फसल सघनता की बात करें तो आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे मान लीजिए कोई लैंड है या कोई प्लॉट है, अगर इस पे कोई एक फसल चक्र लगाया जा रहा है यानी रबी की फसल हम लगा रहे हैं केवल, तो हमारा जो फसल सघनता है वो 100% हो गया। अगर हम खरीफ की फसल लगा रहे हैं तो 100% हो गया, और दोनों फसलें लगा रहे हैं तो टोटल कितना परसेंट हो गया, 200%। अगर जायद की फसल लग रही है तो 100% और हो गया, 300% हो गया। तो ये अगर हम किसी भी एक लैंड पर दो फसल चक्र का पूरा उत्पादन कर रहे हैं तो हमारी जो फसल सघनता होगी वो दो परसेंट, दो सौ परसेंट है। यानी बिहार का जो फसल सघनता है 144% है। इसका अर्थ हो गया कि एक फसल चक्र तो पूरी तरीके से कोई दिक्कत नहीं है, वो जो है साइकिलिंग, साइकिलिंग है, वो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन 144% का मतलब ये होगा कि बिहार के कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर दो फसल चक्र नहीं हो पाता है, यानी कि दोनों फसल चक्र के लिए वो अनुकूल नहीं है, जिसकी वजह से ये फसल सघनता 144% है। हालांकि बात करें तो भारत में जो फसल सघनता है उससे तो ये ज़्यादा ही है, 134% यानी 134% फसल सघनता है, और 134% सगल, फसल सघल, फसल सघनता ये बिहार से काफ़ी कम है इंडिया का, हालांकि बिहार का ज़्यादा माना जाएगा। I think इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट होगा तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा। बिहार में कृषि के लिए क्या प्रमुख चुनौतियां रही हैं और इसके बारे में हम लोग को बातचीत करना है। I think यहाँ तक कोई डाउट आपको नहीं होगा। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ जो है आप कमेंट के कमेंट बॉक्स में आप अपनी समस्या को लिख सकते हैं। बिहार में कृषि की प्रमुख चुनौतियां क्या हैं, है ना, नए थ्रेट्स क्या हैं जिसको बिहार को सामना करना पड़ता है। तो बिहार में कृषि के लिए कोई एक आयाम नहीं है, कोई एक चुनौती नहीं है। बिहार में बहुत सारे यानी बहुआयामी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। अगर हम बात करें डिटेल में तो सबसे पहले तो बिहार में ऐतिहासिक कारक जिम्मेदार है, यानी बिहार की जो प्रमुख समस्याएं हैं कृषि क्षेत्र की, वो कृषि समस्याएं आज की नहीं हैं, तुरंत की नहीं है। इन कृषि समस्याओं को होने में दशक लगे हैं। यानी बिहार की स्थिति अगर आज अच्छी है और आज बुरी है तो इसके लिए जिम्मेदारी ये कुछ दिनों या कुछ सालों का ये बात नहीं है, इसके लिए कई बार जो है दशकों की जिम्मेदारी, यानी कि पिछले कई सारे दशकों के, अ, कई सारे, अ, दशकों के पहले की कुछ समस्याएं रही हैं जो भारत में बिहार राज्य के कृषि क्षेत्र के लिए जिम्मेदारी लेती हैं, यानी कि जिम्मेदार हैं। ऐतिहासिक कारक उसी में से एक कारक है। बात करें अगर ऐतिहासिक काल में बिहार के कृषकों का शोषण हुआ है, और बात करें अगर नील के उत्पादन के, अ, नील उत्पादन के कृषकों को नील के उत्पादन के लिए काफ़ी दबाव डाला जाता रहा।
और बात करें वहीं पर अस्थाई जो भू राजस्व बंदोबस्त व्यवस्था थी वह बिहार की जनसंख्या पर, जनता पर, किसानों पर जबरदस्ती लागू किया गया। I think आप जो है हम लोग जब लैंड रिफॉर्म पढ़ेंगे तो इसके बारे में कंप्लीट डिस्कस करेंगे। हालांकि इस, इस शब्द को हम लोग एक इन शॉर्ट तरीके से डिस्कस कर ले रहे हैं। जो बंदोबस्त व्यवस्था है यानी अस्थाई बंदोबस्त जो है, जो व्यवस्था थी, ये दरअसल इसी को हम लोग जमींदारी व्यवस्था भी कहते थे। और जमींदारी व्यवस्था के अंतर्गत यहाँ पर सरकार होती थी यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट, और सरकार के बाद एक बिचौलिया होता था जिसको हम लोग जमींदार कहते थे। और ये जमींदार का काम ये था कि हमारे देश के किसान से उत्पादन करवाना और उससे एक बड़ा हिस्सा कर के रूप में लेना। अब आप सोचिए कि अगर किसान को डायरेक्ट सरकार को कर देना होता है या ब्रिटिश गवर्नमेंट को कर देना होता है तो सोचिए कितनी ज़्यादा सोचिए कितनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी रहती। लेकिन जो जमींदार है ये किसान के कुल उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा कर के रूप में ले लेगा और इस हिस्से में से एक हिस्सा वो अपने पेट में रखेगा यानी अपने पास रखेगा और इसका एक हिस्सा सरकार को देगा। तो ये जो जमींदार है इनके माध्यम से देश में, राज्य में किसानों का शोषण होता रहा। हालांकि ये शोषण केवल बिहार में नहीं हुआ, ये शोषण उत्तर प्रदेश में हुआ, पश्चिम बंगाल में हुआ, राजस्थान में हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ, कई सारे राज्यों में ये समस्या बनी रही। एक शोषण का प्रतीक था, इससे उत्पादन में काफी कमी आई और पूर्वोत्तर गंगा के मैदानी क्षेत्रों में कृषकों की आय स्रोतों में काफी कमी आई। ऑब्वियस सी बात है, आप या किसान जो इतनी मेहनत से उत्पादन कर रहा है उसके कुल उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा अगर कर के रूप में कोई छीन ले उससे, तो हम कैसे कह पाएंगे कि आने वाले समय में उसकी स्थिति जो है बेहतर हो जाएगी यानी कि अच्छी हो जाएगी। तो ऐतिहासिक कारक है ये भारत के लिए, ये राज्य के लिए जिम्मेदार है थोड़ी सी। फिर बात करें अगर हम भौगोलिक कारक, तो जैसा कि हम लोग को पता है बिहार लैंड लॉक्ड एरिया है, यानी पूरी तरीके से भूमि से घिरा हुआ राज्य है। बात करें यहाँ पर मानसून जून जुलाई में पहुंचता है, इस कारण से यहाँ पर सूखा की स्थिति भी कई बार बन जाती है। और भारत का जो है, सॉरी बिहार का जो उत्तरी बिहार वाला हिस्सा है वो वर्षा के कारण यानी अधिक वर्षा के कारण जो है कई बार अति प्रवाह के कारण जो है यहाँ पर बाढ़ की स्थिति भी जो है उत्पन्न हो जाती है। तो ये जो भौगोलिक कारक है ये कई बार भारत बिहार के कृषि को काफ़ी प्रभावित करता है। बात करें अगर हम लोग जो है भौगोलिक कारक कहने का मतलब एक इन शॉर्ट तरीके से बताएं कि बिहार का जो दक्षिणी हिस्सा है वो लगभग लगभग सूखे से परेशान होता है, यानी कि मानसून प्रॉपर ना आने की वजह से वहां पर सिंचाई व्यवस्था ज़्यादा सिंचाई व्यवस्थाएं ज़्यादा अनुकूल नहीं है। वहीं पर उत्तरी हिस्से में बात करें तो अतिवृष्टि यानी कि अधिक वर्षा होने के नाते यह क्षेत्र जो है कई बार बाढ़ पीड़ित हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ की फसलें प्रभावित होती हैं और इसका उत्पादन पर सीधा असर पड़ता है। जल प्रबंधन की बात करें अगर तो ये भी बिहार सरकार के लिए एक थोड़ी सी चुनौती है, बिहार राज्य के लिए थोड़ी सी चुनौती है। बिहार में हालांकि नदियों की संख्या तो अधिक है, लेकिन नहरों की अनुपस्थिति, डैम्स का उपयुक्त तरीके से मैनेजमेंट नहीं होना, ये कुप्रबंधन की दशा को बताता है। और ये बिहार में भी, ये बिहार में कृषि क्षेत्र के उत्पादन के लिए यह एक चुनौती है। तकनीकी कारक, तकनीकी कारक की बात करें अगर, तो कृषकों द्वारा आधुनिक तकनीकी जो है नहीं या धीमी रूप से अपनाए जाने के कारण राज्य की, राज्य की उत्पादकता निम्न हो जाती है। यानी कि तकनीकी कारक की बात करें अगर, तो अगर हम टेक्नोलॉजिकल यानी कि तकनीकी रूप से अगर कृषि करें अगर हम, तो ये तकनीकी जो कृषि होगी यह उत्पादकता को बढ़ाएगी, कम समय में हम अधिक उत्पादन कर पाएंगे। हालांकि तक, ऐसा नहीं है कि हमारा मन नहीं है कि हम तकनीकी कारक या हम तकनीकी रूप से कृषि करें, यानी टेक्निकल हम कृषि करें। एक्चुअली दिक्कत यह है, सबसे बड़ी समस्या जो है हमारे साथ है वो क्या है, साख की समस्या है, यानी कि मुद्रा की समस्या है। हमारी प्रति व्यक्ति आय इतनी कम है, साख की समस्या आज भी बिहार में बैंकों के द्वारा प्रॉपर यानी कि उपयुक्त रूप से उपलब्ध नहीं है, जिस कारण से हम तकनीकी को नहीं अपना पाते हैं और यह सीधा-सीधा बिहार राज्य के कृषि क्षेत्र में उत्पादन पर सीधा प्रभाव डालता है। कुछ समस्याएं और भी हैं, जैसे बिहार में कुछ चुनौतियां हैं भूमि से संबंधित, जैसे जिसमें हम लोगों ने बात किया था 91% से अधिक के जोत जो है वो सीमांत जोत है, जो एक हेक्टेयर से कम के आ, साइज हैं खेत के, और यह जो है बिहार के कृषि क्षेत्र के उत्पादन की एक बड़ी समस्या है। यहाँ पर एक और थोड़ी सी चुनौती मिल जाती है बिहार राज्य को, और वो है वर्षा आधारित कृषि। यानी कि वर्षा आधारित कृषि का मतलब कई बार हम पूरी तरीके से मानसून आधार पर हम लोग खेती किसानी करते हैं, जिसकी वजह से कई बार मानसून लेट हो जाने की वजह से या न आने की वजह से समय से वो पूरी तरीके से डायरेक्ट तरीके से बिहार में कृषि क्षेत्र के उत्पादन को प्रभावित करता है। आधारभूत संरचना का अभाव, बिहार में एक थोड़ी सी समस्या सड़क है, सड़क संपर्कता है, गोदाम है, विद्युत की सुविधाएं हैं, कोल्ड स्टोरेज की समस्या का अभाव, कोल्ड स्टोरेज की समस्या है, अभाव है। ये जो चीजें हैं ये आधारभूत संरचना का अभाव दर्शाती हैं, जो कृषि क्षेत्र के लिए बिल्कुल अनुकूल नहीं है। जो कि आपको पता होगा, जो कृषि क्षेत्र का उत्पादन है वो कुछ उत्पादन ऐसे होते हैं जिनको 24-36 घंटे के अंदर अपने लक्ष्य तक पहुंचना जरूरी होता है। जैसे हम बात करें अगर लीची के उत्पादन की बात कर रहे हैं, मुजफ्फरपुर जो बिहार राज्य के प्रमुख जिले के रूप में मुजफ्फरपुर को जाना जाता है लीची के उत्पादन के लिए। अब लीची के उत्पादन करने के बाद जब लीची को जो है निकाल लिया जाता है पेड़ों से, तो उसके बाद उसको अपने डेस्टिनेशन तक 24 घंटे 36 घंटे के अंदर पहुंचना होता है। अगर सही समय पर ये नहीं पहुंचा तो लीची की जो कीमत है वो गिरने लगती है। सही दाम चाहिए तो आपके पास संपर्कता सुलभ होनी चाहिए, यानी कि सड़क व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, स्टोरेज अच्छा होना चाहिए आपके पास। और इन चीज़ों के अभाव होने के नाते कई बार कृषि क्षेत्र में किसानों को या इन क्षेत्रों में उत्पादन, इन उत्पादन क्षेत्र में लगे लोगों को कई बार नुकसान का सामना करना पड़ता है।
संस्थागत साख की कमी भी जो है भारत बिहार में एक चुनौती है, जिसके अंतर्गत कह सकते हैं किसान क्रेडिट कार्ड का जो कार्यान्वयन है वो उतना बेहतर नहीं है जो भारत के अन्य राज्यों की स्थिति जिस तरह से हमको पता चलती है। तो इसके कारण जो है किसान कई बार जो है गैर संस्थागत तरीकों से कृषि कार्य के लिए ऋण ले लेता है और जिसकी वजह से वो एक ऋण के जाल में फंस जाता है और ऋण के जाल में फंस जाने की वजह से कृषि क्षेत्र में उसका जो उसके द्वारा किया जाने वाला जो उत्पादन है वो प्रभावित होता है और ये भी एक बिहार राज्य के लिए एक थोड़ी सी चुनौती है। तो I think यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो चुकी होंगी। आ, ये सारे पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स में भी आपको भी अगर कोई पॉइंट अगर याद आ रहा है, समझ में आ रहा है, तो जब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो इन आंसर राइटिंग में अपनी बातों को यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं। बात करें हम लोग बिहार में कृषि के विकास के लिए निम्न उपाय अपनाया जा सकता है। ये आप सजेशन के रूप में, सलाह के रूप में या सरकार के द्वारा की जाने वाली कोशिशों के रूप में अगर पूछा जाए तो आप इसे लिख सकते हैं। फसल प्रक्रिया का विस्तार, ये जो है कृषि क्षेत्र के विकास के लिए सुझाव है, सलाह है। बिहार में मुख्यतः चावल, गेहूं, गन्ना का ही उत्पादन होता है, जो कि गहन सिंचाई वाली फसलें हैं। यानी कि जो है इन फसलों के उत्पादन में सिंचाई की सुविधाएं बेहतर चाहिए, तभी हम इनका बेहतर उत्पादन कर पाएंगे। फसल प्रक्रिया का जो विविधीकरण है वो न सिर्फ प्राकृतिक संसाधनों का दोहन कम करेगा, अपितु किसानों की आय स्थिर भी होगी और किसानों की आय बढ़ेगी। स्थिर होने का मतलब किसानों की आय जो है बढ़ेगी या तो स्थिर रहेगी, कम होने की जो, जो है संभावनाएं हैं वो थोड़ी सी कम हो जाती हैं। तो विविधीकरण का मतलब क्या होगा, हम अपनी ज़मीन पर जो रोटेशन है क्रॉप का वो बेहतर करते रहें तो उत्पादन क्षेत्र में जो है हमको बेहतर गेन देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कृषि क्षेत्र में विज्ञान और तकनीकी का प्रयोग आपको बेहतर करना पड़ेगा, यानी चाहे वो ड्रोन्स का प्रयोग हो गया, जीपीएस आधारित लैंड मैपिंग लैंड मैपिंग की बात हो गई, तकनीकी से जमीन संरक्षण के आ, की बात जो हम करते हैं जीपीएस के आधार पर, उर्वरक हो गया, सिंचाई हेतु जल का वैज्ञानिक प्रयोग हो गया, ये सब कुछ जो है जो कॉस्ट होगा प्रोडक्शन, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा एग्रीकल्चर का वो घटाएगा, यानी इनपुट लागत में कमी आएगी, जिससे किसानों की आय वृद्धि होगी और साथ साथ जो है मृदा यानी कि जो मिट्टी है वह भी स्वस्थ रहेगी। बात करें अगर हम पिछले बजट के बारे में पिछले बजट के बारे में बात करें तो भारत सरकार के एक बजट में यह भी कहा गया कि हम ड्रोन्स के माध्यम से कीटनाशकों का छिड़काव करेंगे। तो ड्रोन्स के माध्यम से कीटनाशकों का छिड़काव यह तकनीकी के माध्यम से एडवांस एग्रीकल्चर को बताता है और ये बताता है कि किस प्रकार से हम फसलों को कम जो है समय में हम बेहतर उत्पादन के लिए हम किसा हम जो है फसल की रक्षा कर सकते हैं, पौधों को स्वस्थ बना सकते हैं और मिट्टी को स्वस्थ बना सकते हैं।
बात करें अगर हम लोग कृषि संबंध कौशल विकास एवं परीक्षण, एक बहुत बड़ी समस्या कौशल विकास की है बिहार में और स्किल ट्रेनिंग की है। अगर हमें प्रॉपर तरीके से मृदा संरचना के बारे में बताया जाए, मृदा संरचना के संदर्भ में हमको एक ट्रेनिंग दी जाए, हमको स्किल किया जाए, हमको कौन से उर्वरकों उर्वरकों का प्रयोग करना है, हमको कैसी कीटनाशक दवाओं का प्रयोग करना है, उनका अनुकूलतम उपयोग कैसे किया जाए, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन किया जाए, अगर इसके लिए अगर हमको बेहतर ट्रेनिंग मिला तो हम जो है कृषि क्षेत्र में और बेहतर योगदान भारत को दे सकते हैं या राज्य में यह योगदान और बढ़ सकता है। बुनियादी ढांचों में थोड़ा सुधार हमें करने की जरूरत पड़ेगी, जैसे कोल्ड स्टोरेज हो गया, परिवहन लॉजिस्टिक्स डिपार्टमेंट हो गए, ये कृषि के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है और इनके होने के बाद हमारी आय बढ़ेगी, यानी किसानों की आय के दुगने होने की पूरी संभावना है। किसानों की आय में वृद्धि के लिए बाजार तक सुलभ पहुंच आवश्यक है और जब तक ये सुलभ पहुंच नहीं होगा तब तक किसानों के द्वारा किया गया उत्पादन का कोई अर्थ नहीं होगा। उत्पादन भी होगा वो बेकार भी हो जाएगा, उससे हमको कोई आय नहीं मिल पाएगी अगर हमारे पास संपर्कता बेहतर नहीं होगी तो। बात करें संस्थागत साखों की पहुंच। अच्छा, एक चीज आप नोटिस कर रहे हैं क्या, हम लोग क्या कह रहे हैं यहां पर, जरा देखिएगा यहां पर कृषि विकास के लिए निम्न उपायों को अपनाया जा सकता है। मुझे लगता है कि मैं सारे वही उपाय बता रहे हैं जो यहाँ पर कमियों के रूप में हम लोगों ने देखा था, है ना, उन्हीं कमियों को हम लोगों ने क्या किया है, अपोजिट कर दिया है। जैसे कि आधारभूत संरचना का अभाव, तो ये तो कमी है, ये तो चुनौती है बिहार सरकार, बिहार राज्य के कृषि क्षेत्र में उत्पादन का। अगर आपको सलाह देना होगा तो आप उसी को उलट दीजिए, आप कहिए सर जो है आधारभूत संरचना पर सरकार को विशेष ध्यान देना पड़ेगा। अगर हम ऐसा कर पाए तो मुझे लगता है कृषि क्षेत्र में उत्पादन को बढ़ावा मिल पाएगा। जैसे हम कह रहे हैं कि संस्थागत साख की कमी है, तो मुझे लगता है कि आप जब सजेस्ट करेंगे तो ये जरूर कहेंगे सर संस्थागत साख में वृद्धि करनी पड़ेगी, संस्थागत साख को सरकार को, राज्य सरकार को विशेष ध्यान देना पड़ेगा ताकि किसानों को जो है कर्ज के लिए बैंक के अलावा कहीं और ना जाना पड़े। तो I think जो कमियां थी अगर उन्हीं को हम लोग थोड़ा सा फेरबदल कर देते हैं तो हम एक सलाह के रूप में भी बातचीत कर सकते हैं। तो ये संस्थागत साख की बात हो गई। इसके अलावा बात करें हम लोग कृषिगत आय का स्थानापन्न, यानी कि हम केवल और केवल जो है अनाजों के उत्पादन से ही न जुड़ें, हम इससे व्युत्पन्न अन्य क्षेत्रों पर भी अगर हम आगे बढ़ते हैं तो हम उत्पादन क्षेत्र के अलावा हम, हम अपनी आय को और बेहतर कर सकते हैं। जैसे हम केवल कृषि कार्य कर रहे हैं, लेकिन अगर हम कृषि के साथ पशुपालन भी करें, हम मधुमक्खी पालन भी करें, हम जो है पशुपालन को भी हम ध्यान दें, हम इसके अलावा पोल्ट्री फार्म पर भी ध्यान दें, मछली उत्पादन पर भी हम ध्यान दें, तो ये सारे जो है जो उत्पादन होगा वह जो कृषि के ऊपर एक बड़ी जनसंख्या का जो दबाव है, जो भार है, ये भार को कम करेगा और आपकी आय को दोगुना करेगा। तो ये आपका कृषिगत आय का स्थानापन्न आपको ढूंढना पड़ेगा। यह स्थानापन्न आप जितना जल्दी ढूंढ लेंगे उतना बेहतर हम अपनी आय को या उतना जल्दी हम अपनी आय को बढ़ा सकते हैं। सरकार द्वारा की गई क्या पहले हैं, क्या कोशिशें हैं सरकार के द्वारा, हम लोग इसके बारे में एक बार डिस्कस कर लें। तो सभी 38 जिलों में यानी कि 38 डिस्ट्रिक्ट में जो है कार्यात्मक कृषि विज्ञान केंद्र है, जो समय समय पर पूरे राज्य में मृदा का यानी कि मिट्टी का, जलवायु का, कृषि क्षेत्र में बीज का, उर्वरकों के लिए शोध का कार्य करता रहता है। पूर्वी राज्यों के क्षेत्रीय मुख्यालय के साथ साथ आईसीएआर पटना में विद्यमान है, जिसका काम है रिसर्च करना और कृषि क्षेत्र के उत्पादन के लिए सहयोग स्थापित करना। इसके अलावा बात करें तो लीची और मखाना के लिए राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र राज्य में स्थापित किए गए हैं, जो पूरे राज्य में ही नहीं पूरे भारत में अब इस उत्पादन के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं। बात करें अगर कृषि रोड मैप तीन के बारे में बात करें तो यह रोड मैप पांच सालों की अवधि के लिए लागू किया गया था। इस रोड मैप में खाद्य प्रसंस्करण, बात करें कृषि, सिंचाई, डेयरी और संबंध क्षेत्रों के लिए लगभग जो है स्टेट गवर्नमेंट ने 1.54 लाख करोड़ रुपए आवंटित किए थे। इसके अंतर्गत इस क्षेत्र में अधिक जो है इनकम के लिए या राज्य में किसानों की आय को बढ़ावा देने के लिए। इसके अलावा बात करें बिहार बिहार का एक और कार्यक्रम जिसके अंतर्गत बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति 2020 कहते हैं, जिसे हम इस नीति के अंतर्गत कृषि व्यवसाय क्षेत्र में निवेश प्रोत्साहन हेतु निवेश प्रोत्साहन हेतु तथा सुविधा प्रदान करने हेतु वित्तीय सहायता दी जाएगी। इसके अंतर्गत मखाना हो गया, फल हो गया, सब्जियां हो गई, औषधीय पौधे हो गए, मक्का तथा चाय प्रसंस्करण उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए पूंजीगत अनुमान दिया अनुदान दिया जाएगा। यानी कि आपको जो है इनकम के रूप में या मुद्रा के रूप में आपको सब्सिडी दी जाएगी। इस योजना के तहत न्यूनतम 25 लाख रुपए से लेकर अधिकतम 5 करोड़ योजनाओं का लाभ मिल सकता है अगर आप मखाना के उत्पादन क्षेत्र से जुड़े हैं, किसी फल के उत्पादन क्षेत्र से जुड़े हैं या सब्जियों के उत्पादन क्षेत्र से जुड़े हैं या औषधीय पौधे के उत्पादन क्षेत्र से जुड़े हैं, तो आप मिनिमम 25 लाख से लेकर और अधिकतम 5 करोड़ रुपए तक का सब्सिडी स्टेट गवर्नमेंट से आपको प्राप्त हो सकता है। इसके अलावा बात करें तो मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना, इसके अंतर्गत जैसा कि हमने बताया कि बिहार में तकनीकी पिछड़ापन है जिसकी वजह से हम उन्नत कृषि नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर सरकार आप देख सकते हैं कि कृषि संबंधित मशीनरीज को नाम मात्र के किराए पर आपको उपलब्ध कराएगी और इससे क्या होगा कि मशीनीकरण तीव्र होगा और हम न्यूनतम लागत में एक बेहतर उत्पादन को हासिल कर पाएंगे। बिहार में सौर क्रांति, सौर क्रांति सिंचाई परियोजना। इस योजना के अंतर्गत ये एक विभिन्न योजना है जिसके अंतर्गत किसानों को सिंचाई हेतु पंप प्रदान किए जाते हैं और इसकी लागत का 75% किसानों को अनुदान के रूप में प्राप्त होगा। इसमें से 25% किसानों को केवल भुगतान करना होता है। यानी कि जो पंप है, सोलर पंप है, ये 100% में से 75% आपको अनुदान मिलेगा, केवल 25% किसानों का को भुगतान करना होता है। अगर आप इस टॉपिक को देख रहे हैं तो एक योजना है, क्या आप इसके बारे में जानते हैं क्या? कुसुम योजना। मैं आपको केवल हिंट दूंगा कि इस योजना का संबंध कुछ सोलर पंप से संबंधित ही है। अगर इसके बारे में आपको जानकारी है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि कुसुम योजना के बारे में आप क्या जानते हैं। मैं एक और हिंट दे दे रहा हूं कि यह केंद्र सरकार की योजना है, यह केंद्र प्रायोजित योजना है और इस योजना को कब शुरू किया गया, इसका उद्देश्य क्या है, अगर आप जानते हैं तो प्लीज इसको जरूर बताइएगा। तो ये बिहार सौर क्रांति सिंचाई योजना जो बिहार सरकार की एक नायाब कोशिश है। अब हम लोग बढ़ते हैं निष्कर्ष की तरफ। फाइनली जो है निष्कर्ष हमें या कंक्लूजन हमें करना है। तो बिहार ग्रामीण भारत बदल रहा है जैसा हम सब जानते हैं, लेकिन अभी भी एक बहुत लंबा रास्ता तय करना है। बिहार ने कृषि उत्पादन के क्षेत्र में बहुत तेजी से सुधार दिखाया है। कुल उत्पादन के क्षेत्र में हिस्सेदारी देख करके आप समझ सकते हैं कि हमारा जो है जो हमारी जो कोशिश है वो कितनी कामयाब हो रही है। देश में जो दूसरी हरित क्रांति है इसके गंतव्य के रूप में बिहार को माना जा रहा है, क्योंकि बिहार में हमने बताया कि बिहार की जो स्ट्रेंथ है वो कृषि क्षेत्र में उत्पादन के लिए काफ़ी अनुकूल है। बिहार सरकार ने मक्का और गेहूं के उत्पादन क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। कृषि कर्मण पुरस्कार जो है जो हमें लगातार मिलता जा रहा है, उम्मीद है आने वाले वर्षों में ही आने वाले वर्षों में भी बिहार ही इस पुरस्कार का फिर से विजेता होगा और सिर्फ दो फसलों में नहीं, दो से अधिक फसलों में भी हम इस पुरस्कार में अपनी बाजी मार सकते हैं। राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था कि कृषि को बिहार की प्रमुख क्षमता है और इसमें जो है बिहार राज्य को और बेहतर करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों आज का सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये जो है आज का हम लोग इस सेशन को यहीं पर फिनिश करते हैं, यहीं पर समाप्त करते हैं। बिहार में एग्रीकल्चर को हम लोगों ने आज कवर किया। बिहार में एग्रीकल्चर की क्या स्ट्रेंथ है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बिहार सरकार को किन चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, बिहार राज्य को क्या सामना करना पड़ता है, सरकार की क्या कुछ योजनाएं हैं जिन योजनाओं के माध्यम से राज्य की समस्याओं को दूर करने की कोशिश बिहार सरकार, बिहार राज्य लगातार वर्षों से करता आ रहा है। आ, मिलेंगे हम लोग फिर से एक नए वीडियो में। हम लोग एग्रीकल्चर ऑफ बिहार को ही अभी कवर करेंगे। आने वाले समय में एग्रीकल्चर ऑफ बिहार से ही संबंधित एक नया टॉपिक लेकर के हम लोग मिलते हैं। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।